पर झालब सरल pergunta मैं सिघी एक वाकिया सुना के बाद खतम करो है आपने बहुत बड़े आल्ला के वली का नाम सुना होगा मालिक बिन दीनार को ये क्या थे में बहुत बड़े शराबी बहुत बड़े शराबी जब देखो जब एब यहां हाथ में होए र valleys शराव के नशे में होए अब इनकी बेटी थी दो साल की कितने साल की वह जब भी अबागा को शराव पिता देखे न तो बेटी है न बाप से बहुत मुभबत करें बेटा इतना और बाप की भी बड़ी अजीब शानी वो बेटी से बहुत मुभबत करेंगा जब भी होगा ना अपनी बेटी को फोन करेंगा हलो हलो मेरी बेटी बराबर मेरी बेटी ससुराज में बराबर है और बेटा मिलेगा ना आला कम बखत अगर बेटी को पता चले बेटी को गले लगा वे और दारू छोड़ देवे अचानक बेटी बीमार ही और इंतिकाल हो गया तो बाप होता है और टेंशन में और दारू पीना शुरू किया खूब दारू पीना शुरू किया कि मेरी बेटी चली गई यही बेटी लेकिन अल्ला किसी को हिदायत देवे यही हदरत मालिक मालिक नाम इनका क्या है मालिक कि रात को सुए न तो खाब में देखा कि इनके पीछे साब दोर रहा है और यह लंबा चोड़ा हटा कटा साब और दोर रहा है मेरे को बचाओ मेरे को बचाओ मेरे को बचाओ मेरे को बचाओ और साम दोर रहा है इतने में साम ने देता कि बुड़ा आदमी है बुड़ा आदमी यह मालिक खाब में कहते है बुड़े आदमी को कहते है मेरे को बचा ले मेरे को बचा ले तो बुड़ा कहता ह आप पहाड पे चले जाओ, देखू उख, पहाड पे कुछ मिलेगा. यह दूरते दूरते ज़ूरते जूरते, उख साफंप पीछे हा रहाए, पीछे हा रहा है. वो बुड़ आदमी ने मदद नहीं की. यह दूरते दूरते पहाड रहें पहाड लें के ओपर गए. यह पहाड पे जन्नत का खेमा लगा हुआ है तो कहा कि अबा वो साप कहा वो साप आपका दारू था दारू जो आप पीते हो ना वो साप की शकल में तुम्हारे पीछे आ रहा था और जो भी दारू पीता होगा वो इसी साप के लपेट में आएगा यह जहन्नम का बना हुआ साप था तो कहा कि वो बुड़ा आदमी मेरी मदद नहीं किया कहा वो तुम्हारे अच्छे आमाले इतने कमजोर है कि वो साप को भगाई नहीं सके तुम्हारे आमाल इतने कम है न नमाज है न रोजा है वो साप को कहा भगावे तो बेटी तू क्या करेगी का अबा एक बात बताओ आपने कुरान पढ़ा है ना कहा क्या बेटी मैं तो कुरान तो पढ़ा हूँ का अबा आज में एक आयत सुनाती हूँ अभी तो आप खाब में हो आँख खुले तो वह आयत के ओपर गौर करना और बेटी ने सुरे लिए आवाज में आहा जन्नत की आवाज होगी सुरे लिए आवाज में वह आयत करीमा सुनाई अलम यानि ल्लदीना मनू अंतख्शा कुलूब गुम ल्विक दिल्ला वमा नजल मिन लहाक वला यकुनू का ल्वी नूतु किताब मिल कामल उस आयत का तर्जुम आए क्या अभी भी वक्त नहीं आया क्या अपने आपको अल्ला के सामने जुका के तौबा करे अभी और हास्मान और जमीन के कितने हालाद देखने है अब तो तौबा कर ले इनकी आँख कुनी फौरण वायत को देखकर का अल्ला अब तौबा फिर जो तौबा की और एक अल्ला के वली के हाथ पर जाकर बायत हो गए ये भी जरूरी है किसी अल्ला के वली के हाथ क्या हो जाने का ये किन के हाथ पर बायत हुए हदरत हसन बसरी रहमतुला ले के हाथ पर लेने वालाता ना वो इनके पास आया चलो बाई एक एक दीनार एक एक दीनार यहां से वहां तक जाना बहुत लंबा सफर है चलो जितने पैसेंजर है सब लोग एक एक दीनार निकालो इनके पास आये चलो एक दीनार तो इनका मेरे पास कुछ भी नहीं है आएगा तो दे माल था, सब दे लिया, अब हलाल कमा रहा हूँ मैं आईगा तो मैं दे दूँगा, तो उसमें जोर से धक्का मारा, फेका नहीं खाले ऐसे धक्का मारा, जासे धक्का मानना था ख़्षिटी के चारों तरफ मच्छ्री आ गई और सब के मुँ में एक एक डिनार लगा ओए कश्टी के चारो तरव मछली के मुँं एक डिनार अधस्थ मालिक ने बने का ले ले किस के मुह से ले ले एक बिनार ले ले अब वो गबराने लगा और किहने लगा नाना, आप तो अल्ला के वली है, में को आप से पैसा नहीं चाहिए, एक बार तो धक्का मारा, दूसरी बार भी मारी देना, तो नहीं आपको धक्का नहीं मारा, तू नहीं मारेगा, मैं खुद जाओगा, आप समंदर में गए, और सारे कश्टी वालों ने देखा, आप चलते-चलते समंदर में रास्ते को पार कर दिया, जब पा आखरी में का कोई उम्मती सच्ची तौबा कर लेता है ना, फिर अल्ला उसके लिए नामुंकिन को भी मुंकिन कर देखा, तो हम सच्ची तौबा करें तो हमारी दुकान क्यों नहीं चले, हमारा मकान क्यों नहीं चले, हमारी बीवी फर्मा बर्दार क्यों नहीं होए, हमार वसक करेंगे इंशाला, अङ गला ज आमसाक औ आमाल के तो फिका तार मान